और आज हमारे स्कूल में जो NSS केम्प की ऑपनिंग की गई जिसमें बहुत सारे विद्यार थी बहुत सारे टीचर्स और स्पेशली हमारे चीफ जो श्री गगनवीदू जी है वो उपस्तित थे और मैं बताना चाहती हूं कि वो कैनेडा में जो रहते थे और वहां का काम छोड़के वो स्पेशली इंडिया में अपनी जो है देशिवा की बावना को जो है वो जागरित करने के लिए हमारे हमारे साथ उपस्तित थे और उन्होंने जो है वो देश सेवा की भावना को जागने के लिए कि हमें क्या करना चाहिए और क्या हम कैसी जो है आगे सफल हो सकते हैं इसके बारे में बताया और सभी ने बहुत अच्छे से इसको इंजोई किया और मैं दन्यवाद करना चाहती हूं का कि वो हमारे यहां आज दे सादे सिप्रिंट दे स्कूल दे वेचे एडा फंशन सीगा साथ दिन दा बच्चेया ने एडा केम्प लगाया जा रहे है सरवन ने अज सानु मान बक्षियास इस केम्प दे दुगाटन वेचे सानू शामल गीताई आज हमारा जो गाउं है इसका जो एमिनेंस स्कूल है उसकी तरफ से जो एन एसस केम्प जहां लगाया गया है यह केम्प 24 से लेके 31 संबर तक चलेगा तो बहुत ही बड़िया परजयतना है सरकार का के बच्चों को कैसे समासेवा करनी हैं देश के लिए उनके क्या ड्यूटीज हैं क्या फर्ज हैं वो जानने के लिए जहां कठे हुए हैं आज गौर्मेंट सीनिर स्कैंडी स्कूल एमिनेंस स्कूल जो है होआ का तो आज हमें हम जहां आए थे तो इस कैंप का शुवारम किया और बच्चों से रूबरू होने का मौका मिला और बहुत ही बड़िया लगा और हम कामना करते हैं हमारी इच्छा है कि बच्चे बड़े होके अपने एजूकेशन के साथ अपने काम के साथ देश और समाज की सेवा में लग दो इन आए नहीं जान जान तरह केंप लेगा गयाए जान आए केंप साथ दिन साथ स्कूल जबी चलेगा बख़ग पिंड़ां तो साथ स्कूल देविच दाखल बच्चे देज पाग लाहरेने तो यह दा ज़ना मुख मुदा है बच्चे देविच लोग सेवा दी पावन सब्सक्राइब करना बहुत ही रोचिक है और इना दी लोग सेवादी पावना है उदा जिकर करना बहुत जरूरी हो जंदा है क्य। मैंद्ध लेकंच भी मिठी नाल्प्यार इनना भी आल लाल ज। वी uchenाने बच्चेयां बागरा बच्चेयां ते लोग से लौधी पावना प्यादा करने बासते हैं अपना बहुत ही बदिया लेक्चर भी दिता है, वो सब तो बदिया एड़ना ते मैं तानवाद ये करना चाहना है, किना साथ एक कैम्पनों और मजबूत करना वास ते, बच्चेयां दी बेहतरी दे ले, ग्यारा हजार पे दी नकद राशी दे कि उना नो नवाजे है, मैं ब बहुत तानवाद करना, अपने स्टाफ बलोगी, अपने बदियातियां बलोगी, थैंक यू सो मच.